pm aawas Yojana के online रजिस्ट्रेशन शुरू हैं, जल्दी करें आवेदन। तो आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि online aavedan कब से शुरू हैं और कैसे करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखें तभी आपके समझ में आएगा। आप यदि लास्ट तक नहीं देखें तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो दोस्तों, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर मिलती रहेगी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे लिखा हुआ है, हर इंसान की तमन्ना होती है कि उसके पास भी एक उसका छोटा सा घर हो, क्योंकि घर एक ऐसी जगह होती है कि कोई भी लोग वहाँ पर रहकर अपने आप को सुरक्षित समझता है। तो भाई, हमारे देश में कुछ ऐसे गरीब हैं जो बेचारे अपना खुद का पक्का मकान नहीं बनवा पाते हैं। तो ऐसे लोगों के सपना को पूरा करने के लिए प्रधानमंत्री pm aawas Yojana शुरू किया गया है। इसके लिए आपको घर बनाने के लिए सरकार की तरफ से लाभ दिया जाएगा। योजना का लाभ लेकर फिर आप पक्के मकान बना सकते हैं। तो इस योजना में आप लोग कैसे लाभ लेंगे? तो अगर आपकी आर्थिक स्थिति सही नहीं है, निर्बल है और आपको pm aawas Yojana के तहत लाभ प्राप्त करना है तो इस को पूरा आपको वीडियो देखना ही देखना पड़ेगा, तभी आपको पता लग पाएगा। तो चलिए, यहाँ पे लिखा हुआ है पीएम आवास online रजिस्ट्रेशन। तो pm aawas Yojana के माध्यम से देश में रहने वाले गरीब लोगों को सरकार आवास की सुविधा प्रदान करती है। बताते चलें कि इसके लिए सरकार वित्त मदद लाभार्थी को, नागरिकों को उनके बैंक खाता में जो भी धनराशि होगी वो उपलब्ध कराती है। लेकिन जो लोग इस योजना के माध्यम से लाभ लेना चाहते हैं तो उन्हें इसके लिए सबसे पहले अप्लाई करना होता है, परंतु केवल अप्लाई करने से ही आप इस योजना का लाभ नहीं ले सकते हैं। अब आपको क्या करना होगा, बल्कि आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म की वेरीफाई होगी। वेरीफाई हो, होने के बाद यदि आप पात्र पाए जाएंगे, इस योजना में लाभ देने के लिए आपको चुना जाएगा। यदि आप पात्र हैं तो आपको इस योजना में लाभ मिलेगा। अब पीएम आवास की कैसे सब्सिडी मिलेगी, यानी ये पैसा कैसे मिलेगा? अगर आप pm aawas Yojana के लिए पात्र रहते हैं तो ऐसे में आपको सरकार की तरफ से घर बनवाने के लिए पैसे दिए जाते हैं। जानकारी के लिए बताते चलें कि इसके लिए आपको योग्यता और अनुसार ढाई लाख रुपए की सब्सिडी मिलने वाली है, यानी जो भी आपकी योग्यता है उसी प्रकार आपको ढाई लाख तक की सब्सिडी दी जाएगी। चाहे आप देश के किसी भी गांव में निवास करते हों या फिर शहर में के नागरिक हों, आपको इस योजना का लाभ अवश्य मिलेगा। लेकिन यह सब्सिडी हर इलाके के अनुसार अलग होती है, यानी जिस इलाके में आपका आ, मकान है वहाँ पर अलग-अलग हिसाब से होती है। इस प्रकार से अगर आप अपनी आर्थिक स्थिति के कारण अभी तक आपने अपना घर नहीं बनवा पाया है तो आपको क्या करना होगा, चलिए मैं इसमें आपको बताता हूँ। अगर कोई नागरिक अपना घर बनवाने के लिए लोन प्राप्त करना चाहता है तो ऐसे में साढ़े छः परसेंट के ब्याज से कर्ज मिल सकता है, ठीक है। उसके बाद बताते चलें कि नागरिक पहाड़ी क्षेत्र में रहता है तो तेरह लाख की वित्तीय योजना में मदद मिल सकती है। उसके बाद जबकि शहर में रहने वाले लोगों को ढाई लाख रुपए मिलते हैं। और योजना के माध्यम से मिलने वाली वित्त मदद सीधे लाभार्थी के खाते में जाती है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। pm aawas Yojana के लिए पात्रता क्या होगी, चलिए वो भी आपको बता देते हैं। आपके पास पहले से खुद का पक्का मकान नहीं होना चाहिए और ना ही आप किसी सरकारी पद पर नौकरी करते हों। आपकी उम्र 18 साल से अधिक होनी चाहिए, क्योंकि इसमें कम आयु पर आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं। इसकी आपको पूरे साल की कमाई लगभग छः लाख से बिल्कुल भी ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। योजना के लिए रजिस्ट्रेशन हेतु आपके पास सभी दस्तावेज होना ज़रूरी है। चलिए क्या दस्तावेज होना ज़रूरी है? पहला हो गया पहचान पत्र होना ज़रूरी है, निवास प्रमाण पत्र होना ज़रूरी है, पैन कार्ड होना ज़रूरी है, आधार कार्ड होना ज़रूरी है, जाति प्रमाण पत्र, पासबुक, आय प्रमाण पत्र, मोबाइल नंबर, ठीक है। इतनी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। pm aawas Yojana के लिए online aavedan kaise karen? तो रजिस्ट्रेशन है तो सबसे पहले आप pm aawas Yojana की आधिकारिक वेबसाइट के होम पेज पर चले जाएंगे। आपको वहां पर सिटीजन असेसमेंट से संबंधित एक लिंक दिखाई देगा, इसके ऊपर क्लिक कर दीजिएगा। फिर आपको योजना हेतु अप्लाई करने के लिए लिंक मिल जाएगा और आप लिंक पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप online aavedan button दबाएंगे वैसे ही सामने एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा। अब आप यह इस आवेदन पत्र को अच्छी तरीके से भर दीजिए और अप्लाई कर दीजिए। I hope दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा कि आपको कैसे योजना का लाभ मिलना है, क्या-क्या करना है। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।